हलो दोस्तो मैं अवीशा हूँ आपका फिर से एक नाई वीडियो में स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम सीखेंगे टू स्टेप वेरिपिकेशन यानि की डवल मजबुती यदि आपकी कोई mail ID या application without your permission किसी अधर डिवाइस में लोगिन करता है तो उसके लिए आएगा OTP आपके mobile में इस प्रोसेसिंग को किस तरीके से enable करना है आज सीख लेते हैं इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक ज़रू कर देना क्योंकि आपके लाइक से मुझे motivation मिलता है चलिए वीडियो शुरू करते है आपको यहां से साइड में ऐप्सन्स तो कर रहा होगा information यहां से आप name, date of birth, gender change कर सकते हैं हम यहां security के option पर click करेंगे then phone number पर click करेंगे आपको यहां अपनी country select कर लेना है और number enter करना है यह देखे मेरा इसने automatically ले लिया है जिसके बाद next करेंगे तो आपको six digit का OTP आएगा यह मेरा यह भी automatic verified हो गया है next करना है और done करना है यह देखें नीचे mobile number update हो गया है आपको safe browsing पर click करना है continue पर click करके हम turn on करना है यह भी हमारा on हो गया है अब आपको recovery mail पर click करना है अगर आपके पास कोई mail ID है तो आप यहां पर enter कर सकते हैं तो उससे क्या double मजबूत ही हो जाएगी जब भी कोई person other device में login करेगा तो आपके mobile number पर भी OTP आएगा और mail ID पर भी OTP आएगा अगर आपके पास mail ID नहीं है तो आप इसको skip कर सकते हैं अपका mobile number भी नहीं strongly काम करेगा for example हम यहां पर mail ID एंटर करेंगे देखिए इसका OTP अपडेट कर देंगे यह देखिए हमारा mobile number and email ID अपडेट हो गया है हमारा account protected हो चुका है हम नीचे स्क्रोल करेंगे और two step verification को on कर लेंगे mobile number enter करेंगे फिर से OTP enter करेंगे यह two step verification on हो चुका है प्रेस की में कुछ निकरना गया इस नीचे स्क्रोल करके देख सकते हैं two step on हो गया है recovery phone and mail ID भी अपडेट हो चुके हैं आप बेक करके mail भी कर सकते हैं और आपका account पुरी तरीके से protected हो चुका है आप इस वीडियो की मदद से two step verification enable करना सीख गया होंगे और आपको इस चैनल पर Gmail ID से related धेर सारी वीडियो मिलने वाली है उपर i button playlist में अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं है तो इस चैनल को subscribe जरू कर लिजिए और वेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको मिल सके सबसे पहले notification चलिए guys मिलते हैं आपसे एक new वीडियो में new information के साथ सीखते रहें आपके अभी के साथ झाल